नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो कुछ रियलिटी बताने वाली है, तो वीडियो को शुरू अगर किया है तो लास्ट तक जरूर देखें। ये मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस, मेरे दोस्तों के जो SSC या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे थे उनके एक्सपीरियंस, और आप लोगों को पिछले तीन चार सालों से जो मैं गाइड करता आ रहा हूँ, आप लोगों को देखते हुए ये वीडियो बनाई गई है। इस वीडियो का पूरा उद्देश्य, जैसे होता है कि हर वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिखा रहता है कि किसी को हताश करना नहीं या फिर किसी को बुरा बताना नहीं है, तो इस वीडियो का पूरा मकसद यही है कि आपके अंदर की बुराई को बताया जाए, निकाला जाए, आपको आहत किया जाए, आपके दिल को ठेस पहुंचाया जाए, यही इस वीडियो का मकसद है। तो वीडियो पूरा देखने की हिम्मत होगी तभी देखना। देखो क्या होता है, आपने कहीं कहावत भी सुनी होगी कि टू मेनी कुक्स, आपने सुना होगा too many cooks spoil the broth. ये कहावत अगर आप सुनते होंगे कि किचन में बहुत सारे कुक डाल दिए जाए तो खाना अच्छा बनने के बजाय बेकार हो जाएगा। ये क्यों मैं बता रहा हूँ, क्योंकि आपको मैं बता दूं कि प्लेंटी सब सोर्सेस हो जाते हैं, यानी कि मल्टीपल सोर्सेस हो जाते हैं, तो आपकी चीजें खतरनाक हो जाती हैं। अब वो सोर्सेस किस तरह से किस तरह से आप पे हावी हो गए हैं, कितना हावी हो गए हैं, उसकी बात कर लेते हैं, उसको देख लेते हैं। और अगर आप असलियत से इसमें, इस वीडियो में कहीं भी लगे कि असलियत नहीं है तो आप कमेंट सेक्शन में गाली भी दे सकते हो। देखो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। देखो हम क्या होता है कि जब हम कॉलेज में होते हैं या स्कूल में होते हैं तो हम देख रहे होते हैं रील। हम क्या देख रहे होते हैं? रील। रील देखते देखते हमारे सामने आती है कुछ मोटिवेशनल रील्स, ठीक है। मोटिवेशनल रील के आते ही हमारे अंदर आ जाता है जोश। अब ये जोश आया तो आपको पता है कि जब हमारा हार्मोनल रिलीज होता है, जैसे हमको बहुत खुश होते हैं या बहुत दुखी होते हैं तो हार्मोनल रिलीज होता है। हार्मोन्स इतना हाइपर कर देते हैं, मतलब हमें हाइपर एक्टिव कर देते हैं और हमें लगता है कि नहीं भैया अब तो हम जिंदगी में छोटा मोटा करने के लिए बने ही नहीं है। जो देखा है, अगर अंबानी को देख लिया और दस मिनट तक अंबानी की वीडियो देखी तो हम अंबानी बनने का सपना देखने लग जाते हैं। ये अंबानी तो बहुत बड़ा एग्जाम्पल हो जाएगा। अगर मैं बात करूं कि नौकरी वाले, अक्सर हमें नौकरी वाली रील्स दिख जाती हैं, चाहे वो कोई ट्रिपल स्टार वाले भैया हों कि ट्रिपल स्टार दिखा रहे हो। बेसिकली ये जो हवाबाजी है ये SSC के फील्ड में कुछ ज्यादा है। रेलवे वाले भी नौकरी कर रहे हैं और फील्ड में भी नौकरियां हैं, बैंक वाले भी नौकरी कर रहे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा हवाबाजी आजकल के लोग कर रहे हैं। यूपीएससी सबसे बड़ा एग्जाम है इंडिया का, आईआईटी सबसे बड़ा एग्जाम है, उसमें इतना फ्लेक्स नहीं करते लोग, SSC निकाल के लोग फ्लेक्स ज्यादा करते हैं, ये आपने देखा भी होगा। नाइन्टी परसेंट आपको रील मोटिवेशन की यही मिलेगी, या तो यूपीएससी का जो रील बना रहे हो कोई SSC का तैयारी कर रहा लड़का होगा, या फिर SSC की तैयारी करके वो निकाल के वो खुद की रील बना रहा होगा। आपको नाइन्टी नाइन परसेंट रील यही मिलेंगे। अभी नाइन्टी कहा था, नाइन्टी नाइन कह रहा हूँ। या तो कोई ट्रिपल स्टार वाले भैया होंगे, या कोई मिनिस्ट्री वाले भैया या दीदी होंगे, या फिर कोई income tax inspector income tax inspector होंगे, या फिर कोई सीबीआई इंस्पेक्टर होंगे, या कोई आपका अकाउंटेंट होंगे, या कोई टैक्स असिस्टेंट होंगे। अपने कहा ये तो हमें दिखने में नहीं आते, या तो कोई एक्साइज इंस्पेक्टर होता है, या तो कोई, कोई मिनिस्ट्री का एएसओ होता है, यही लोग ज्यादा फ्लेक्स करते हैं। बाकी के जो ये इनकम टैक्स वाले हैं, सीबीआई वाले हैं, ये लोग क्या नौकरी नहीं पाते? देखो भैया, इनकम टैक्स वाले हैं जो ये बहुत अच्छी रैंक के साथ होम टाउन में जॉब कर रहे हैं। अभी बहुत अच्छी रैंक है इनकी, यानी ये पढ़ने में अच्छे थे और ये सीरियस भी थे, तो ये या तो यूपीएससी की तैयारी कर रहे होते हैं, या तो स्टेट एग्जाम की, या फिर अपनी लाइफ में कुछ और आगे करने का सोच रहे होते हैं। उनको फ्लेक्स करने की जरूरत नहीं है। उन्होंने जैसे लोग 5000 रैंक 10000 रैंक पे फ्लेक्स कर रहे हैं, वो क्या होता है, वो अपनी 5 रैंक लाके भी अपने स्टेट में जॉब करने लग जाते हैं। उनको कोई मतलब नहीं इस हवाबाजी से, क्योंकि उनको उनके डिपार्टमेंट में एक इज्जत की नजर से देखा जाता है, और इज्जत जब दी जाती है उनको डिपार्टमेंट में, तो उस इज्जत पे खरे उतरने के लिए उस हिसाब से काम भी करते हैं। वो अपना यूपीएससी की तैयारी, स्टेट एग्जाम या जो भी करना है वो कर रहे हैं, उनको यहाँ टाइम नहीं है हवाबाजी करने का। उसके बाद आते हैं, अगर मैं बात करूँ सीबीआई में, सीबीआई में तो अलाउड नहीं है। अब एक बात बताओ कि जो cgl में अकाउंटेंट कोई लगा है, ठीक है, या फिर कोई टैक्स असिस्टेंट लगा है, चाहे 2800 पे लगा है चाहे 2400 पे, क्या ये रैंक 1 से कम नॉलेज रखता है? नहीं। SSC में कोई भी रैंक लाने वाला कभी कम नॉलेज नहीं रखता। किसी ने एग्जाम प्रेशर ज्यादा अच्छे से हैंडल कर लिया, किसी ने अपनी जो सिली मिस्टेक्स होती है वो कम कर दी, तो उनका नंबर ज्यादा हो गया, कम हो गया किसी का, ठीक है। SSC का जैसे डिस्क्रिप्टिव जब होता था तो किसी को डिस्क्रिप्टिव ज्यादा मिल गया, उसी प्रकार से कंपटीशन में जितने लोग सेलेक्ट होते हैं, अगर 8000 वैकेंसी में 8000 लोग सेलेक्ट कर रहे हैं तो कोई किसी से कम नहीं है। फ्लेक्स करने वाले ज्यादा होते हैं, ना करने वाले कम होते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं। अब ये लोग जो अकाउंटेंट और टीए है ये क्यों नहीं दिखा रहे? ये क्यों इसलिए नहीं दिखा रहे क्योंकि इनके पास 2400 2800 ग्रेड पे है, तो ये अगली बार या तो 4600 ग्रेड पे के लिए लगे हैं कि अगली बार 4600 ग्रेड पे लग के, और या तो फिर इनके नेचर में ही यही है, ठीक है। हमने ऐसी रील देखी, हमें आ गया motivation. अब motivation आया तो हम क्या काम करेंगे, motivation के बाद हम एक चीज डिसाइड करते हैं कि कौन से एग्जाम की तैयारी की जाए। अब एग्जाम तो SSC CGL ही करेंगे ना, क्योंकि इसी में सबसे ज्यादा पोस्ट है, इसी में सबसे ज्यादा पोस्ट है, इसी में सबसे ज्यादा पावर है, और इससे ऊपर ना प्राइम मिनिस्टर है ना प्रेसिडेंट है, कोई इससे ऊपर नहीं है। मतलब ये अल्टीमेट जिंदगी का अंतिम सार यही है कि cgl की नौकरी पा जाओ, मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। उसके बाद चलो कोई बात नहीं, आपने ये देख लिया। उसके बाद आपका अगला चरण जो होता है, उसके बाद होता है कि जब हमें नौकरी परीक्षा डिसाइड कर ली तो अब सैलरी वाली भी वीडियो देखनी है कि सैलरी कितनी मिलती है, और सैलरी की एक दो वीडियो नहीं देखनी है, सैलरी की वीडियो देखनी शुरू करनी है। 3 से 4 वीडियो देखेंगे, अलग अलग सिटी में एक्स वाई जेड, अलग अलग सिटी में अलग अलग डीए होता है, एचआरए होता है, मतलब एचआरए की रेट होते हैं, तो हम वो अलग अलग देखेंगे। जब सैलरी देख ली तो हमें यह भी तो देखना है कि सैलरी इनकम टैक्स के बाद कितनी मिलती है, इसकी भी वीडियो देखेंगे। और जो ऊपर मैंने बताया जो रील हमारे सामने आई थी वो एक दो रील नहीं आई थी, 10 20 50 100 रील देखने के बाद हमें motivation मिला था। तो जब हमने इनकम टैक्स कटने के बाद सैलरी देख ली, उसके बाद आएगी तैयारी भी तो शुरू करनी है, उसके बाद शुरू होगा notification कब आएगा, notification कब आएगा, इस पे भी वीडियो आएगी। कौन सा एग्जाम का, cgl का। अब ये एक वीडियो और हो गई। एक वीडियो देखने के बाद हमारा ये हुआ कि notification जब आएगा तो एज लिमिट क्या रहेगी।
एज लिमिट की वीडियो हो गई। उसके बाद यहीं से हमारी अगली वीडियो पे आते हैं। एज लिमिट के बाद हमारी आती है कि भैया ये बताओ कि वैकेंसी कितनी आएंगी, वैकेंसी किस पे वीडियो हो गई, इस पे भी वीडियो देखेंगे। वैकेंसी के बाद क्या वैकेंसी पिछली बार से कम रहेंगी या ज्यादा, यानी कि लास्ट ईयर से कंपैरिजन, लास्ट ईयर से कंपैरिजन, ये इस पे भी वीडियो देखेंगे, ठीक है, ये वीडियो हो गई। उसके बाद यहीं पे खत्म नहीं होता, उसके बाद हम देखेंगे नोटिफिकेशन आने वाला है तो सर्टिफिकेट कितने दिन पुराना होना चाहिए, सर्टिफिकेट रिलेटेड वीडियो देखेंगे, ठीक है, कोई बात नहीं, ये भी देख लिया। उसके बाद हमारा ये देखेंगे लास्ट ईयर की कट ऑफ कितनी थी, इस पे भी वीडियो देख ली। उसके बाद लास्ट ईयर कट ऑफ के बाद हमारा शुरू होगा कि भैया ये बताओ कि वैकेंसी आ गई तो वैकेंसी डिटेल्स क्या है, इस पे वीडियो देखेंगे। उसके बाद वैकेंसी डिटेल्स पे रुकना नहीं है, वैकेंसी डिटेल्स के बाद हम देखेंगे कि नोटिफिकेशन की डिटेल क्या है, नोटिफिकेशन डिटेल्स, इस पे भी वीडियो देखेंगे, ठीक है, इस पे भी वीडियो देखनी है। उसके बाद यही रुकना नहीं है, नोटिफिकेशन डिटेल्स देख ली, अब फॉर्म कैसे भरें इस पे वीडियो आ जाएगी। इस पे मतलब हम सर्च करेंगे तो फॉर्म कैसे भरें, इस पे वीडियो आएगी, इस पे वीडियो देखेंगे। उसके बाद जब फॉर्म भर दिया है तो ये देखेंगे फीस पेमेंट वगैरह, अगर किसी का फंसता है तो वो भी वीडियो देखनी है। अदरवाइज अब हम क्या काम करेंगे, हमने यहां तक की वीडियो देख ली। अब उसके बाद आता है कि आ, ये सब देख लिया, इतना जितनी वीडियो अभी तक देखी ये सब एक नोटिफिकेशन में, जो नोटिफिकेशन SSC का आया है उसमें सारी डिटेल्स दे रखी है। उस नोटिफिकेशन को पढ़ते तो आपने जो सत्रह वीडियो देखी, यहाँ पे काउंट करना सत्रह वीडियो आएगी, सत्रह वीडियो देखने की जरूरत ना होती। हालांकि पहली बार देख रहे हैं तो देख लिया, कोई बात नहीं, चलो यहाँ पे नशा खत्म नहीं होता। अब क्या शुरू होता है, अब अगला जो हमारा शुरू हुआ है, अब देखो आपको मैं आज सारी सच्चाई से रूबरू करवाऊंगा। अब जब हमने ये देख लिया नोटिफिकेशन आ ही गया है, तो अब स्ट्रेटजी भी तो, स्ट्रेटजी वाला भी तो नशा करना है, स्ट्रेटजी शुरू होगी। अब स्ट्रेटजी की एक वीडियो नहीं देखनी हमें पहले, अब मान लो छह महीने, मिनिमम छह महीने का तो एग्जाम में टाइम होता ही है, तो एक सौ अस्सी दिन, फिर एक सौ सत्तर दिन, फिर एक सौ साठ दिन, फिर एक सौ पचास दिन, फिर एक सौ चालीस दिन, फिर ऐसे ऐसे करके नब्बे दिन, साठ दिन, पैंतीस दिन, तीस दिन, चालीस दिन, पचास दिन, फिर बीस दिन, दस दिन, पांच दिन, ये सब स्ट्रेटजी वीडियो। ये कैसे कितनी वीडियो, लगभग दस वीडियो इस पे देखेंगे। ये वीडियो जब देख ली उसके बाद हम ये देखेंगे कि भैया ये सब तो देख लिया, सिलेबस क्या है, यहीं पर नहीं रुकती गाड़ी हमारी, यहाँ नहीं रुक रही। अब यहाँ से रियल वीडियो शुरू होती है कि यहाँ से फिर से अब शुरू कर देंगे। यहाँ हम देखेंगे सिलेबस क्या है, ये वाली वीडियो देखेंगे, सिलेबस की वीडियो। सिलेबस देखने के बाद हमें यही नहीं रुकना, हमें दस बारह बार ये देखना है बेस्ट टीचर कौन से हैं, इस पे वीडियो देखेंगे।
बेस्ट टीचर्स पे, बेस्ट टीचर्स के बाद हम यही नहीं रुकेंगे, बेस्ट टीचर के बाद बेस्ट बुक्स, इस पे बुक, बेस्ट बुक्स पे वीडियो, ठीक है, इस पे यही नहीं रुकना है। उसके बाद उन टीचर्स का, मान लो किसी का कोर्स लिया तो टीचर्स का कोर्स कैसे देखें उस पे वीडियो, इस पे भी वीडियो देखेंगे। उसके बाद टीचर्स का कोर्स देखना शुरू किया तो मान लो 200 वीडियो इधर थी तो 200 वीडियो ये देखी। उसके बाद देखो ये वीडियो तो फायदेमंद है, इस वीडियो को तो हम भूल जाते हैं अभी थोड़ी देर के लिए। अब उसके बाद टीचर्स का कोर्स ले लिया, उसके बाद हम क्या करेंगे, अब टीचर्स ने मैथ पढ़ाना शुरू किया, हमने क्या काम किया, नोट्स कैसे बनाए इस पे वीडियो, कैसे बनाए इस पे वीडियो देखेंगे। अब यही नहीं रुकना है, नोट्स कैसे बनाए वीडियो, उसके बाद रिवीजन कैसे करें उस पे वीडियो, रिवीजन कैसे करें पे हो गया, नहीं यही रुकना नहीं है भैया, इस पे भी वीडियो देख ली ना। अब इसके बाद यही नहीं रुकना है, रिवीजन कैसे करें के बाद अब आप ये देखेंगे ना कि क्या नोट्स बनाना जरूरी है, क्योंकि टाइम तो इस पे वीडियो देखें, क्योंकि टाइम तो हमने जो नोट्स बनाना था उस टाइम ये देख रहे थे कि नोट्स बनाना कैसे बनाएं, नोट्स बनाना जरूरी है। अब हमें जब टाइम कम पड़ गया अब क्या करें, अब तो हमें शॉर्ट नोट्स का देखना पड़ेगा। तो यहां से हम देखते हैं SSC के लिए शॉर्ट नोट्स कैसे बनाएं, शॉर्ट नोट्स, इस पे वीडियो देखेंगे। अब यही नहीं रुकना है, यहां से फिर एक और तमाशा शुरू होगा। यहां से क्या कौन सा तमाशा शुरू होगा, यहां से शॉर्ट नोट्स कैसे बनाए से यहाँ पे यूट्यूब पे आएंगे तो कई सारे टीचर्स और गाइड ने क्या करा है, कई सारे टीचर्स और गाइड ने क्या कर रखा है, उन्होंने अपने नोट्स दे रखे हैं, उससे रिलेटेड वीडियो देखेंगे कि वो वीडियो उनका नोट्स कैसे अवेल करें, चाहे मैं हूं चाहे बहुत सारे लोग। अब उसके बाद हम क्या काम करेंगे कि उनका जाकर Telegram Channel ज्वाइन करेंगे, ऐसे ऐसे करके 100 चैनल भी हो जाएंगे हमारे, मतलब 100 से ऊपर चैनल हम ज्वाइन कर चुके हैं पीडीएफ इकट्ठा करते करते, और वीडियो तो हम 200 देख ही चुके हैं नोट्स इकट्ठा करने के लिए वगैरह वगैरह। अब जब हमने ये देख लिया उसके बाद हम पढ़ना शुरू करेंगे, तो लाइब्रेरी में पढ़ना सही है या घर पे, इस पर वीडियो देखेंगे। अब इस पे यही नहीं रुकना, लाइब्रेरी और घर पे, अभी तो पढ़ाई शुरू कहाँ हुई है, अभी तो यहां से हम ये देखेंगे लाइब्रेरी पे पढ़ना छोड़ो, डेली टाइम टेबल वीडियो, ये भी वीडियो देखेंगे। उसके बाद डेली शेड्यूल क्या रखना है उस पे वीडियो देखेंगे। उसके बाद शेड्यूल पे रुकना नहीं है, अरे यार कहाँ सोच रहे हो रुकना है। शेड्यूल के बाद आपको क्या काम करना है, उसके बाद लाइव पढ़े कैसे, लाइव जो पढ़ रहे हैं भैया दीदी, अब ये भी तो शुरू है, a day in life of SSC student, उनकी वीडियो। फिर ब्लॉग्स देखने हैं, कौन से वाले, स्टडी ब्लॉग्स, हम पढ़ाई कर रहे हैं भाई, स्टडी ब्लॉग्स वीडियो देखेंगे। उसके बाद ये सारी चीज हो गई, तो अब हमारे पास एग्जाम के लिए बचा है तीस दिन, तीस दिन वाली स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी वीडियो। अब चूंकि हमने पढ़ाई तो बहुत ज्यादा कर ली है, तो इसके बाद हमारे पास क्या बचेगा, इसके बाद हमारे पास बचेगा ती, तीस दिन स्ट्रेटजी वीडियो के बाद कि भैया लास्ट टाइम पे क्या ना करें, लास्ट टाइम पे।
क्या ना करें, ये वीडियो यहीं पे रुकना नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि यहाँ पे रुकना है, नहीं, लास्ट टाइम क्या ना करें वीडियो देखने के बाद हम कहाँ चले जाएंगे, मैंने नोट कर रखा है, एक भी चीज छोड़ूंगा नहीं। उसके बाद आप चलोगे यहाँ से last time exam, last minute exam tips देखेंगे, लास्ट मिनट एग्जाम टिप्स इसकी वीडियो देखेंगे। यही आपको लग रहा होगा कि नहीं हो गया सब, नहीं, एक आध शिफ्ट में एग्जाम हो गया ना, तो ये देखेंगे कि एग्जाम रिव्यू कैसा आ रहा है, एग्जाम रिव्यू देखेंगे कि एग्जाम कैसा आ रहा है, इस पे वीडियो देखेंगे। यही नहीं रुकना है, एग्जाम सेंटर पे घुसने से पहले कैसे रहना है, कैसे बिहेव करना है, क्या खाना है, क्या लेके जाना है, उस पे वीडियो। यही नहीं रुकना है। कट ऑफ वीडियो, पेपर देखे आए तो आपका पेपर पहले तो ये देखेंगे एग्जाम लेवल वीडियो, आज का एग्जाम लेवल कैसा था उस पर वीडियो देखेंगे। उसके बाद cut off video, cut off video कैसे, एक देखनी है, दो देखनी है, तीन देख, ना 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 ना, जब तक हमारा ईगो सेटिस्फाई ना हो जाए। मान लो कि पंद्रह नंबर हमारा आ रहा है, अब कट ऑफ जब तक पंद्रह कोई ना वीडियो में बोल दे तब तक वीडियो ढूंढनी रहनी है, ढूंढते रहनी, चाहे सौ हो जाए चाहे दो सौ वीडियो हो जाए, यहां तक रुक जाना है। नहीं मेरे भाई, यहाँ रुकना कहाँ है। अब उसके बाद ये देखेंगे ना नॉर्मलाइजेशन में मेरी शिफ्ट के कितने बढ़ने वाले हैं, नॉर्मलाइजेशन में सबसे ज्यादा टफेस्ट शिफ्ट कौन सी थी, इजीएस्ट शिफ्ट कौन सी थी, इसकी वीडियो, ये सारी चीजें कर ली, ठीक है। अभी रुक जाना, नहीं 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 नहीं, अब रिजल्ट आया, रिजल्ट आने वाला है, रिजल्ट कब आएगा इस पे वीडियो, दो तीन वीडियो ऐसे देख ली, उसके बाद रिजल्ट आ गया, तो रिजल्ट आ गया उसकी वीडियो। अब रिजल्ट जब आ गया है तो ये बताओ कि इस बार क्यों हुई धांधली या कट ऑफ क्यों ज्यादा गई, उस पर भी तो वीडियो देखना, क्योंकि सिलेक्शन तो हुआ नहीं, कट ऑफ ज्यादा क्यों गई इस पे वीडियो, कट ऑफ ज्यादा चली गई तो इस पे वीडियो देखेंगे, ठीक है कोई बात नहीं। अब अब इस पे वीडियो देखेंगे, इस बार जिनका नहीं हुआ वो जरूर देखें, इस बार जिनका नहीं हुआ उनको हताशा, हताशा जिनको हुई है उनको मोटिवेट भी तो करना है, जिनका नहीं हुआ, नहीं हुआ लिख लेना, उनकी वीडियो। एक भैया आएंगे कि मेरा भी नहीं हुआ आपका भी नहीं हुआ, कोई बात नहीं। अब हम क्या काम करेंगे, आपको मोटिवेट करेंगे। मोटिवेट करने के लिए क्या होगा, हम नया शेड्यूल बनाएंगे, मोटिवेट करके हम नया शेड्यूल बनाएंगे, इस पे डेली एक वीडियो आएगी, ठीक है। और ये मोटिवेट करने के लिए भी मैं वीडियो पे, वीडियो से ही मोटिवेट करूंगा। और ये जो शेड्यूल होगा ये डेली सुबह एक बजे, मान लो दस बजे आ जाएगा, ये दस बजे वीडियो देखनी है और पांच बजे ये देखना है कि कितना आपने पूरा किया, उस पर वीडियो आएगी। उसके बाद रात में नौ बजे लाइव आऊंगा, चेक करूंगा कि आपका जितना शेड्यूल है वो सही चल रहा है या नहीं, उस पर वीडियो। उसके बाद अब आप, हमने ये देखा कि ऐसे करते करते दो से तीन साल हो गए, अब अब हम हताश हो गए, हताश हो गए तो क्या काम करेंगे, रील स्क्रॉल करेंगे, रील स्क्रॉल करेंगे फिर मोटिवेशन आएगा, और मोटिवेशन आएगा तो हम फिर से शुरू कर देंगे तैयारी, और फिर से शुरू तैयारी शुरू कर देंगे। तो आपने देखा कि हमने क्या करा, हमने फिर से क्या शुरू कर दिया, ये देखो, ये जो आपने देखा ये पूरा तिकड़म, ये तिकड़म में फंस गए और हम video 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 मतलब वीडियो के एडिक्शन में फंस गए। हमने पूरे तैयारी के दौरान कितने सवाल लगाए वो हम नहीं बता सकते, लेकिन हम ये जरूर कह सकते हैं कि हमने मिनिमम 1500 से 2000, यहाँ पे थोड़ा इसको मोटा कर दे रहा हूँ ताकि आपको मोटे अक्षरों में दिखे, लिखे, लिखूंगा तो ज्यादा दिखेगा। आपने मिनिमम 1500 से 2000 ऐसी वीडियोस देख ली जिनकी कोई जरूरत नहीं थी। 1500 से 2000 मैं मिनिमम कह रहा हूं। अगर आपने दो साल तैयारी करी और दिन के दो वीडियो देख रहे हो तो आप मान लो कि दो साल की तैयारी सात सौ तीस दोनों पंद्रह सौ वीडियो तब जब आप दिन के केवल दो वीडियो देख रहे हो। अगर आपने रील की बात कर ली तो रील मिनिमम सौ आप देखते हो तो आप जोड़ लेना कितना, आप लगभग दिन के सौ अगर जोड़ोगे तो बहत्तर हजार। यानी अगर आप पूरी तैयारी में देखें कि यूट्यूब कितनी बार खुला है, यूट्यूब पे कितनी वीडियो देखी, शॉर्ट्स मिला के एक लाख प्लस बार वीडियो देखते हो, या आप मानो ना मानो। तो आपको क्या करना था, आपने इन चीजों में फंस के अब ये फिर से साइकिल शुरू हो गया, फिर से मोटिवेट होने गए, फिर से रील देखी, फिर से फड़ाना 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 फड़ा, फिर अब पांच साल फिर गया, दो साल पहले हुआ था, दो साल अब खत्म। अब हमें करना क्या चाहिए था, आप कहेंगे कि आप ज्ञानी बन रहे हो। अच्छा देखो, ये देखो हिपोक्रेसी, देखो हाइपोक्रेसी, हिपोक्रेसी जो भी कहते हैं कि ये वीडियो भी आप यूट्यूब पे ही देख रहे हो कि वीडियो ना देखें, कोई नहीं, ठीक है। तो क्योंकि आपको डांट लगाने पे देखो, उसी बाजार में मार्केट में जब आप जाते हो तो उसी मार्केट में जंक फूड भी मिल रहा होता है और वहीं पे बगल में डॉक्टर की दुकान भी होती है। अभी ये थोड़ी कि डॉक्टर मार्केट से भाग जाएगा, डॉक्टर को अगर आप तक पहुंचना है तो मार्केट में ही बैठना पड़ेगा। तो ये मार्केट जो है इसमें बहुत सारे जंक फूड भी मिल रहे हैं, लेकिन डॉक्टर को भी यहाँ बैठना पड़ेगा। इस वजह से मैं बड़ा भाई छोटा भाई होने के नाते ये वीडियो कर रहा हूँ कि आपको डांट दूं, ये सिंपैथी कार्ड नहीं खेल रहा हूँ कि आप मुझे सब्सक्राइब करें। आपको करना चाहिए था कि आपको जब टीचर का कोर्स ले लिया था तो आपको देखनी क्या चाहिए थी, नंबर एक पे, नंबर एक पे आपको क्या देखना चाहिए था, क्लास वीडियो। क्या देखना चाहिए था, क्लास की वीडियो, अपनी जो क्लासेस चल रही है, टीचर जो पढ़ा रहे हैं वो देखना चाहिए था। दूसरा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सोल्यूशन देखना चाहिए था। ये नहीं कि मैंने करवाया है, अगर आपने कर रखा है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर रहे हो तो उसमें कई सारे प्रश्न फंसते हैं, उनका सोल्यूशन देखो, इनका सोल्यूशन वीडियो देखना चाहिए। आपको मान लो कोई क्वेश्चन फंस रहा है, उसको गूगल पे डालो, गूगल लेंस पे डालो, गूगल लेंस आपको उस क्वेश्चन का सोल्यूशन पे कहीं वीडियो सोल्यूशन, ऑडियो सोल्यूशन जो भी मिलेगा या रिटर्न सोल्यूशन वो दे देगा, वो देखना चाहिए, वो वीडियो देखनी चाहिए। उसके बाद आपको क्या देखनी चाहिए, अगर आपको कहीं भी लगता है कि ये चीज कैसे पढ़ें, मतलब मान लो टाइम से आपको पहली बार तैयारी में आए हैं तो आपको स्ट्रेटजी जो आपको टॉपर्स गाइड करते हैं या फिर आपके टीचर्स ने जो वीडियो या क्लास में करवाई होगी, अगर आपको लाइव क्लास में मिल रहा है कोई बात नहीं, अगर आपको लगता है कि स्टार्ट करा तो एक बार स्ट्रेटजी देखो ना, रोज रोज स्ट्रेटजी देखने से स्ट्रेटजी थोड़ी बदल जाएगी, तो आपको एक बार ये चीजें देखनी चाहिए। डाउट्स का सोल्यूशन कर लिया, उसके बाद आपको करना चाहिए रिवीजन। रिवीजन वीडियो नहीं देखनी है, रिवीजन करना चाहिए। आपको करना है प्रैक्टिस, ये आपको खुद करना है, ये कोई करवाने नहीं आएगा प्रैक्टिस। प्रैक्टिस हो गई, उसके बाद में आपको मॉक टेस्ट का, अगर आप जो मॉक टेस्ट दे रहे हैं उसका अगर कोई एनालिसिस करवा रहा है तो वो एनालिसिस देखो, खुद करो, और उसमें जो डाउट आपका फंस रहा है वो वाली वीडियो देखो। आप कई बार ना मैथ आपने किया नहीं स्टार बैच वाली प्लेलिस्ट, मान लो आपने जहां कहीं से भी करा, स्टार बैच करा होता तो बहुत अच्छा होता क्योंकि आप मुझसे रिलेट कर पाते। अगर आपने स्टार बैच कर लिया तो आपको पता ही होगा कैसा पड़ा था। स्टार बैच की आपने क्लासेस देख ली, सत्तर वीडियो पांच पांच बार देखी थी। अरे भैया प्रैक्टिस कब करोगे, पांच बार देखने से मेरा भी मेरा फायदा होगा ना, आपका क्या फायदा हो रहा है। आपने मैंने पीवाईक्यू करवाया, आप क्वेश्चन नंबर एक से शुरू कर रहे हो क्वेश्चन नंबर पचास तक, मेरे सीपीओ का मान लो प्लेलिस्ट है और उसमें मेरे साथ ही लगे पड़े हो। अरे ठीक है, वीडियो पॉज करो या वीडियो चलने दो, आप खुद से सॉल्व करो, क्योंकि आपका हाथ चलेगा तब आपकी स्पीड बढ़ेगी, ऐसा थोड़ी कि मैं सॉल्व करता रहूंगा मेरी स्पीड बढ़, ओ, मतलब आपकी स्पीड बढ़ जाएगी। तो सारी चीजें रियलिटी जानो, रियलिटी क्या है उससे वाकिफ रहो, मॉक टेस्ट एनालिसिस वगैरह। आपने जो ये वीडियो देखी, मतलब जो मैंने दिखा रील छोड़ो, 1500 वीडियो जो देखी, इसमें आपके काम की कितनी है ये एनालाइज करना, ठीक है। आज ही जाना कि आपने पिछले प्रिपरेशन के दौरान जब से आपने तैयारी शुरू की है तब से आपने कितनी वीडियोस देख ली। वो यूट्यूब पे मैक्सिमम देखे होंगे, इंस्टाग्राम वो सब हटाओ, वो सब तो मुझसे कोई मतलब ही नहीं, क्योंकि ये चैनल आप यूट्यूब पे ये वीडियो देख रहे हैं तो आप ये देखना कि पिछले जितने भी टाइम से तैयारी कर रहे हो एवरेज आप कितनी वीडियो देख रहे हो और कितना टाइम आपने वेस्ट कर दिया। एक ही चीजों की आपने कट ऑफ हर एग्जाम की, जो जो एग्जाम देते हो, SSC के 72 एग्जाम आप देते हो, 72 कट ऑफ आएंगे, 72 cut off analysis, 72 expected cut off, cut off गलत क्यों गई, कट ऑफ सही क्यों गई, मेरी कट ऑफ सबसे सटीक क्यों थी, ये इन, इन सर ने उन सर को क्या बोला, ये सारी वीडियो मिला के तो आप देख लेते हो कि 5000 वीडियो, लेकिन मैं मिनिमम 1500 मानू। आप बताना एवरेज कितना देख रहे हो और आपको जितनी बातें मैंने बताई इसमें कौन सी बात बुरी लगी, कौन सी बात सही, इससे हमें कोई मतलब नहीं, बस आपको रियलिटी से वाकिफ करवाना था। बाकी अपने चैनल पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज चली हुई है, टॉपिक वाइज प्रैक्टिस, मतलब मैं टॉपिक वाइज क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से करना सिखा रहा हूँ, प्रैक्टिस मैं करवा रहा हूँ। प्रैक्टिस करवाने का मतलब यह है कि मैं सीट देता हूँ, आप सॉल्व करें, जो क्वेश्चन फंसे उसका वीडियो आता है। अभी मैंने जीडी के टॉप 125 क्वेश्चंस को करवा दिया है, अभी वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और Star Batch की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप जाएं देखें। PDF ना इकट्ठा करें, वीडियो ना इकट्ठा करें, आप जो वीडियो तुरंत मैं बताऊं वो तुरंत देख के खत्म करो और आगे बढ़ो, अगर इस चैनल पे भरोसा है तो। अगर नहीं भरोसा तो आप तो देखते ही रहोगे, और बाकी जिन भी टीचर से जिस पे भी भरोसा है उनसे भरोसा कायम रखो उन पे और पढ़ते रहो, क्योंकि पढ़ने से सिलेक्शन होगा ना कि वीडियोस देखने से। यूट्यूब एडिक्शन होने से अगर सिलेक्शन होता तो हर यूट्यूबर या तो सिलेक्टेड होता और या तो जितने व्यूअर हैं वो सारे आज सिलेक्टेड होते। इतने सारे चैनल्स हैं, इतने सारे सब्सक्राइबर हैं, सिलेक्शन कितनों का होता है, ठीक है। तो बताना क्या गलत बोला मैंने इतनी वीडियो में।